नमस्कार दोस्तों, अंचलों में data entry operator के 2136 पदों पर बहाली आने वाली है। आइए जानते हैं इस न्यूज को पूरे डिटेल के साथ कि बहाली कब तक आएगी और इसके लिए योग्यता क्या रहने वाली है। तो चलिए आज का अपडेट स्टार्ट करते हैं। अंचलों में 2136 data entry operator होंगे नियुक्त। पटना राज्य में लोगों को मामूली फीस पर जमीन के दस्तावेज अंचल में ही उपलब्ध होंगे। जमीन का रिकॉर्ड सुरक्षित रखने और डिजिटलाइज्ड दस्तावेज मामूली शुल्क लेकर रैयतों की मुहैया कराने के लिए मॉडर्न रिकॉर्ड रूम बनाने की ई धरती योजना जमीन पर उतरने जा रही है। राज्य में पाँच अंचल है, जिनमें 436 अंचलों में दो मंजिली इमारत तैयार हैं। प्रत्येक एमआरआर पर चार data entry operator की नियुक्ति के लिए फाइल कैबिनेट के पास भेज दी गई है। मंजूरी मिलते ही 2136 data entry operator की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। राष्ट्रीय भूभाग के आधुनिकीकरण कार्यक्रम यानी ई धरती के अंतर्गत 26 प्रकार के भू अभिलेखों को सुरक्षित रखा जाना है। इसके लिए प्रदेश के सभी गांवों के सर्वे, खतियान, तहसील व पंजीयन कार्यालयों को ऑनलाइन आपस में जोड़ना, मॉडर्न रिकॉर्ड रूम बनाना और भू अभिलेखों जैसे नक्शा व बी वन खसरा का कंप्यूटरीकरण किया जाना है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अपर मुख्य सचिव ने बताया कि राज्य के सभी अंचलों में जल्द ही आधुनिक अभिलेखागार सह डाटा एंट्री केंद्र काम करना शुरू कर देगा। एमआरआर इक्कीस सौ छत्तीस data entry operator का नियोजन बेल्ट्रॉन या अन्य एजेंसी के जरिए किया जाएगा। तो राज्य के पाँच सौ चौंतीस अंचलों में इक्कीस सौ छत्तीस data entry operator की भर्ती आने वाली है। ये भर्ती जनवरी से फरवरी तक आने की संभावना है। इसके लिए योग्यता बारहवीं पास रखी जाएगी। इस भर्ती से जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर देंगे। इसके लिए आप मेरे channel को subscribe करें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।